नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अब शेक पुंडीर एक जून को साथवे चरण का मतदान होना है और चार जून को हमें पता चलेगा कि देश का प्रधान मंत्री कौन बनेगा बीजेपी तीसरी बार फिर से मोधी को शपत दिला पाएगी या फिर इंडिया गट बंदन जो गांधी को या फिर किसी और के सर पर यह सहरा सजा पाएगे लेकिन इस वक्त देश में सिर्फ दो तरीकी की लड़ाई है पहली लड़ाई ये है कि बीजेपी की सीट कितनी आएएगी कोई भी इस बाद की चर्चा नहीं कर रहा है कि बीजेपी की बीजेपी पूर पहुमत नहीं ला पाएगी मतलब 272 का जो जादूई आकड़ा है उसे वो छू नहीं पाएगी बस बहस इस बात किया कि बीजेपी की सीट कितने आएगी आपको याद होगा जब चुनाव शुरू हुआ और पहले दो चरण तक तो मोधी के इसी जाल में विपक्ष उलजा रहा कि मोध कि 400 सीटे नहीं आने देंगे मोधी ने जो कहा है कि इस बार 400 पार वो 400 पार नहीं होने देंगे बलाई कुछ भी करना हो हलाकि 400 पार का नारा मोधी ने क्यू दिया था वो उन्होंने इंडे टीवी के इंटर्वीव में खुद बताया कि विपक्ष इस नारे में ही उलजकर गया उनका जो काम था वो कर गए इस बात का अंदाजा आप इस बात से भी लगाईए कि 4 जून आने में अभी वक्त है शपत करेंड में अभी वक्त है लेकिन मोधी ने अपना आने वाला 125 दिन का प्लान तयार कर दिया है मतलब 4 जून को अगर मोधी प्रधान मंत्री बनते हैं तो चलिए आपको बताते हैं कि मोधी का रोड मैप क्या है जरा दिखाईए एक बार चुनाव कि भागदोड में भी हमारी सरकार एक पल भी व्यर्थ नहीं कर रही सरकार बनते ही तीसरे टर्म में अगले 125 दिन में क्या होगा सरकार क्या करेगी सरकार कैसे काम करेगी सरक जो विपक्ष है वो इसी बात में उल्जा हुआ है कि सीटे कितनी आएंगी वो जीत दर्ज कर पाएगा नहीं कर पाएगा क्योंकि अलग अलग विचार्वधाराओं की तमाम पार्टियां इंडिया लाइन्स में आई और गई भी कुछ साथ आए और कुछ ने अपना जो है उ और दूसरा वो आने वाले छे महिने में क्या करने वाले हैं वो भी उन्होंने तैयार कर लिए अज्जारा सुनाईएगा एक बार प्रदानवंत्री मोदी को इनके कायर करता भी अब ठक चुके हैं वो भी देख रहे हैं कि देश किदर जा रहा है और ये पार्टियां किदर जा रही है मतलब इस वक्त प्रदानमंत्री मोदी दो प्लान पर काम कर रहे हैं पहला प्लान है कि जो जब सरकार बने की तो 125 दिनों के बीतर उन्होंने क्या करना है हला कि अक्तर प्रदानमंतरी मोदी 100 दिन का प्लान बनाते हैं 2014 में भी ऐसा देखने को मिला लेकिन इस बार प्रदानमंतरी ने 25 दिन बढ़ा दिये हैं और वो 25 दिन बढ़ाए गए हैं सिर्फ युवाओं के लिए उनके रोजगार के लिए उतके उत्थान के लिए और पा प्रजान मंत्री का कहना है कि 6 महिने के भीद्ध जितने भी शेत्रिया दल है छोटे छोटे तो दल हैं वह खत्म हो जाएंगे उन पर बड़ा एक शन होगा सीधे तौर पर प्रशान मंत्री नहीं का लेकिन सीधे तौर पर कहा था इंडिया गटबंदन के एक बेहधी मजही शरत पवार राजनीटी के बहुत शातिर खिलाडी माने जाते हैं और कहा जाता है कि शरत पवार जो चाहते हैं राजनीटी में वैसा हो जाता है हलकि वो बात अलग है कि NCP जिस वक्त तूटी तो उसका उन्हें इल्म नहीं हुआ लेकिन शरत पवार का कहना है कि 2024 के चुनाव के जब रिजल्ट आ जाएंगे और सरकार बन जाएगी उसके बाद छेत्रिय दलों को अगर अपना स्तित्व तलाशना है तो उन्हें कॉंग्रेस के साथ अलाइंस करना होगा मतलब जो विपक्षी पार्टी है जो फिलाल मुझूदा दल इंडिया गट बंदन में हैं उन्हें विलै करना होगा कॉंग्रेस पार्टी में और एक मजबूत विपक्ष बीजेपी के सामने खड़ा करना होगा तभी जाकर वो बीजेपी को टकर दे पाएंगे बीजेपी का सामना कर पाएंगे वही इसका अगर आपको एक एग्जामपल बताओं तो उत्तर प्रदेश में पार्टी है रालोद जिसके मुखियां है जयंत चौधरी चुनाव से ठीक पहले जयंत चौधरी ने बीजेपी का दामन थाम लिया सुभास पाइक पार्टी उत्तरप्रदेश में है वो भी बीजेपी के साथ आ गई उनसे तो खेर अलाइंस हुआ है तो यह जो छोटे छोटे दल है वो चुनाव से पहले भाब चुके हैं कि किस तरीके से उन्हें अपना अस्तित्व जिन्दा रखना है क्योंकि आने वाला जो वक्त है आने वाला जो चुनाव है या दो हजार चौबीस के बाद जिस तरीके से देश में वन नेशन वन इलेक्शन लाने की बात चल रह और कहा जा रहा है कि एक देश में एक चुनाव की जो प्रक्रिया है उस पर काम चल रहा है कि इंद्रे ग्रह मंत्रियामित चाह भी उस कमेटी में शामिल है और पूर्व राश्रुपती रामनाथ कोविंद की अध्धक्षता में कमेटी काम कर रही है अगर आने वाले वक्त मे एक देश एक चुनाव पर महर लगती है देश में तो फिर मुख्यता दो ही पार्टियों के बिए चुनाव होगा वो कॉंग्रेस होगी और बीजेपी होगी और बाकि जितने भी छोटे छोटे दल हैं उन्हें अपना स्तित्व बचाने के लिए अपनी साख बचाने के लिए दोनों में से किसी ना किसी दल के साथ आना होगा तभी वो राजनिती में जिन्दा रह पाएंगे अब जिस तरीके से प्रधान मंत्री का यह आत्म विश्वास है कि वो चार जून के बाद आएंगे और सपत लेंगे और देश में तीसरी बार उनकी सरकार चलेगी यह लोक्तांत्रिक देश में किस तरीके से चुनाव होता है और भारत में किस तरीके से चुनाव हो रहा है क्योंकि आने वाला वक्त जो होगा चार जून में जिस वक्त नतीज आएंगे उस वक्त मैं आपको बता दू के पहला जो विपक्ष का काम होगा वो यही होगा कि विपक् करके ये चुनाव जीतने की कोशिश हुई तो इस देश में आग लग जाएगी अलाकि आग लगाने वाला बयान राहूल गांदी का कोई पहला बयान नहीं है इससे पहले भी वो विदेशों में बैठ कर कह चुके हैं कि पूरे देश में केरोसिन छिड़का हुआ है और दूसरे करने की बात हो प्रोपर्टीज का या फिर उनकी समर्थित जो सरकारे हैं वो ओबीसी का हक मार कर मुसल्मानों को देने की बात हो तो तमाम तरीके के मुद्दे इस चुनाव में जो है दोड रहे हैं लेकिन विदेशों से भी प्रधानमंत्री मोदी को अब आमंत्र मोदी के कार्यक्रम है वो पहले से ही सेट हो चुके हैं और प्रधानमंत्री को आमंत्रन भी आ चुके हैं तो सिर्फ प्रधानमंत्री को बीजेपी को या इस देश की तमाम जनता कोई भरोसा नहीं है कि मोदी तीसरी बार वापसी कर रहे हैं बलकि विदेशों में जो सरकार । और शयाद इसी को ले कर जो आग लगाने के बात विपक्ष कर रहा है उसी को ले कर शयाद एक June को जिस वक्त आखरी चरण है मतुदान का उस वक्त दिल्लि में विपक्ष एक बड़ी meeting भी करने जा रहा है सवाल है क्या वो meeting मीडिया के लिए खुला ओगा क्या मीडिया महा स्वतंत्र होगा, मीडिया महा बात कर सहेगेगा, मीडिया को पता होगा, उस मीटिंग में क्या कुछ चल रहा है या नहीं, या फिर 4 जून क्या कुछ होता है, वो तो देखने वाला विशह हो गई, लेकिन जिस तरीके से आत्मिश्वास के साथ, प्रधानमंतरी म खुदी ने 125 दिनों का अपना रोड मैप जनता के सामने रखा है, उस पर आपकी क्या कुछ राय है, कमेंट कर हमें जरूर बताएं, नोशकार